भरतपुर के जाट शासक महाराजा सूरजमल ने पानीपत के तीसरे युद्ध में, जो कि मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य लड़ा गया था 14 जनवरी सन 1761 ईस्वी में, तो उस पानीपत के तीसरे युद्ध में भरतपुर के जाट शासक महाराजा सूरजमल ने मराठों का साथ क्यों नहीं दिया था, यानी कि उस युद्ध से अपने आप को क्यों अलग कर लिया था, और क्या अप्रत्यक्ष तौर पर महाराजा सूरजमल के द्वारा मराठों को क्या किसी भी प्रकार की कोई सहायता नहीं दी गई थी क्या, या किसी भी प्रकार से मराठों को सहायता या उनको सहयोग नहीं दिया गया था क्या, इस विषय पर मैं आपके साथ में चर्चा करूंगा। और इस समय एक जो मूवी आई हुई है पानीपत थ्री, जिसमें महाराजा सूरजमल की जो नकारात्मक भूमिका बताई गई है और उनकी छवि को गलत तरीके से पेश करने का प्रयास किया गया है, उस विषय पर भी मैं आपके साथ चर्चा करूंगा और महाराजा सूरजमल की वास्तव में क्या भूमिका थी और किस प्रकार से उन्होंने अपने राज्य में आए हुए उन व्यक्तियों को यानी शरणार्थियों की किस प्रकार से सहायता की और काफी लंबे समय तक के लिए अपने राज्य के अनाज भंडार खोल दिए थे उन लोगों के लिए, वो विषय भी आपके समक्ष रखूंगा। मैं रमन भारद्वाज और आप देख रहे हैं महाराजा सूरजमल की पानीपत के युद्ध में क्या भूमिका रही थी उस विषय से संबंधित ये वीडियो। आइए शुरू करते हैं। मैं इस वीडियो में पानीपत के तीसरे युद्ध में किसी भी पक्ष की हार या जीत के कारणों के संबंध में चर्चा नहीं करूंगा। मैं केवल चर्चा करूंगा कि इस युद्ध में महाराजा सूरजमल ने किस कारण से अपने आप को अलग कर दिया था, यानी पानीपत के तीसरे युद्ध के दौरान महाराजा सूरजमल की क्या भूमिका रही थी, उस विषय के इर्द गिर्द ही मैं सारी बातें आपके साथ में करने वाला हूं, क्योंकि इस विषय पर इस समय काफी विवाद चल रहा है और महाराजा सूरजमल की भूमिका को भी नकारात्मक तरीके से पेश करने का प्रयास किया गया है। तो देखिए, बात है सन सत्रह सौ उनसठ ईस्वी की, जब अहमद शाह अब्दाली के द्वारा छठी बार भारत को लूटने के उद्देश्य से भारत का भारत की ओर प्रस्थान किया गया या भारत की ओर रुख किया गया। और जब अहमद शाह अब्दाली के भारत की ओर प्रस्थान करने की सूचना मिली तो उस समय मराठे जो थे वो उदगीर में थे। तो मराठों ने अहमद शाह अब्दाली को वापस मार भगाने के लिए दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। अब मराठे जब दिल्ली की ओर चल रहे थे तो अहमद शाह अब्दाली उस समय उत्तर प्रदेश के अनूप शहर तक आ चुका था, यानी अनूप शहर में पहुंच गया था। अब अहमद शाह अब्दाली को तो हम छोड़ देते हैं और विषय लेकर आ जाते हैं मराठे और महाराजा सूरजमल के मध्य क्या विषय चल रहा था। तो देखिए, मराठों ने उदगीर से और दिल्ली की ओर प्रस्थान किया और 2 जून सन 1760 ईस्वी को मराठा सेना ग्वालियर पहुंच चुकी थी। मराठा सेना का इस समय जो नेतृत्व कर रहे थे वो थे सदाशिव राव भाऊ। तो सदाशिव राव भाऊ के नेतृत्व में 2 जून सन 1760 ईस्वी को मराठा सेना ग्वालियर पहुंच चुकी थी और इसके बाद फिर मराठा सेना आगे की ओर बढ़ी और भरतपुर राज्य में पहुंची। ठीक है, इस समय भरतपुर जाट राज्य था और भरतपुर के जो जाट शासक थे वो थे महाराजा सूरजमल। तो सदाशिव राव भाऊ ने महाराजा सूरजमल से यह अपेक्षा की कि वो अब्दाली के विरुद्ध होने वाले इस युद्ध में मराठों को सहयोग देंगे, मराठों का साथ देंगे। तो महाराजा सूरजमल ने मराठों को सशर्त सहायता देने की बात कही।
अब वो शर्त क्या थी, उस शर्त पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं। महाराजा सूरजमल ने यह कहा कि मैं आपकी सहायता करूंगा, लेकिन मेरी शर्त यह है कि मराठा सैनिक जो हैं वो जाट राज्य में किसी भी प्रकार का उत्पात नहीं मचाएंगे, किसी भी प्रकार की लूटमार नहीं करेंगे और इसके अतिरिक्त चौथ के लिए बार बार तकाजा भी नहीं किया जाएगा। चौथ क्या होता था कि मराठों का जिस क्षेत्र पर अधिकार होता था तो उन राजे रजवाड़ों से वो उनकी आय का यानी उनके रेवेन्यू का एक चौथाई हिस्सा लिया करते थे, जिसको चौथ कहा जाता था। तो महाराजा सूरजमल ने ये बातें कही जिस पर सदाशिवराव भाऊ ने 8 जून सन 1760 ईस्वी को एग्री कर दिया, यानी मराठा सैनिकों को आदेशित किया कि जाट राज्य में किसी भी प्रकार की लूटपाट या उत्पात न मचाया जाए। तो महाराजा सूरजमल के द्वारा मराठों को सैनिक सहायता उपलब्ध करा दी गई, लेकिन फिर भी जब हम सोर्स पढ़ते हैं तो हमको जानकारी मिलती है कि महाराजा सूरजमल सदाशिवराव भाऊ पर सीधे विश्वास करने को लेकर तैयार नहीं थे। इसीलिए मल्हार राव होलकर और सिंधिया इन दोनों की मध्यस्थता के कारण ही महाराजा सूरजमल ने सदाशिवराव भाऊ को सैनिक सहायता उपलब्ध कराने की बात कही। जब मल्हार राव होलकर और सिंधिया ने महाराजा सूरजमल की सुरक्षा का शपथ पूर्वक वचन लिया तो उसके बाद ही महाराजा सूरजमल ने अपनी सैनिक सहायता उनको उपलब्ध कराई। ठीक है, और 30 जून सन 1760 ईस्वी को महाराजा सूरजमल मराठा कैंप की ओर गए अपने सैनिकों को लेकर, और यहां पर मराठा सेनापति सदाशिवराव भाऊ के द्वारा भी दो मील आगे बढ़कर यानी अपने कैंप से दो मील आगे आकर महाराजा सूरजमल का स्वागत किया गया और सदाशिवराव भाऊ ने यमुना नदी का जल अपने हाथ में लेकर दोस्ती के वचन को यानी मित्रता के वचन को दोहराया। ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक मराठा और जाट सेना दोनों एक दूसरे के साथ में हैं। ठीक, इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद महाराजा सूरजमल ने मराठों को कुछ सुझाव दिए, यानी सदाशिवराव भाऊ को कुछ सुझाव दिए जिससे कि युद्ध में उनको एडवांटेज हो जाए, जो युद्ध होने वाला है अब्दाली के साथ में उनको मराठों को एडवांटेज मिले। तो महाराजा सूरजमल ने यह कहा कि जो भी मराठा स्त्रियां आपके साथ में आई हुई हैं उनको या तो आप ग्वालियर छोड़ दीजिए या उनको झांसी उनको छोड़ दीजिए, और अगर आप उन स्त्रियों को इतनी दूर नहीं भेजना चाहते तो हमारे राज्य में यानी भरतपुर राज्य में आप उनको छोड़ दीजिए, उनकी रक्षा सुरक्षा का दायित्व हमारा है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। इसके अलावा महाराजा सूरजमल के द्वारा यह कहा गया कि इस युद्ध के दौरान जो भारी हथियार हैं, जैसे जो भारी तोपें हैं या जो अनावश्यक सामग्री है, उनको भी यहीं छोड़ दिया जाए और युद्ध जो है वो ऐसे हथियारों से लड़े जाएं जिनको कैरी करना आसान हो। ठीक है, इसके अलावा महाराजा सूरजमल ने यह कहा कि अहमद शाह अब्दाली को बारिश होने तक अटकाए रखा जाए, क्योंकि बारिश अगर होगी तो हमारे हित में होगी और अहमद शाह अब्दाली के लिए बारिश के समय में हिलना भी मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा महाराज महाराजा सूरजमल ने यह भी कहा कि अब्दाली के साथ में सीधे भिड़ने की बजाय, यानी खुले मैदान में भिड़ने की बजाय ऐसे स्थान पर युद्ध लड़ा जाए जिससे जहां पर छापामार युद्ध नीति से हम उसके साथ में युद्ध कर सकें, क्योंकि छापामार युद्ध नीति करना हमारे हित में रहेगा। तो ये इस प्रकार के सुझाव महाराजा सूरजमल के द्वारा दिए गए और इन सुझावों पर होलकर भी एग्री थे, यानी होलकर भी इन सुझावों को अपनाना चाहते थे, लेकिन सदाशिव राव भाऊ के द्वारा इन सुझावों पर ध्यान नहीं दिया गया। ठीक है, लेकिन इसके बाद भी अभी तक मराठा और जाट सेना साथ साथ थी और ये सेनाएं दिल्ली की ओर बढ़ गई और दिल्ली पर जाकर इन्होंने अपना अधिकार कर लिया। लेकिन दिल्ली में कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिसकी वजह से सदाशिव राव भाऊ के द्वारा महाराजा सूरजमल को ऐसी बातें कही गई जिसकी वजह से महाराजा सूरजमल ने इस होने वाले युद्ध से अपने आप को अलग कर लिया। सदाशिव राव भाऊ के द्वारा यह कहा गया कि क्या दक्खन से मैं केवल आपके भरोसे ही यहां पर आया हूं क्या? अगर आप चाहो तो यहां पर रुको, हमारे साथ रुको, और अगर आप चाहो तो वापस अपने घर लौट जाओ। अब्दाली से निपटने के बाद हम आपसे भी निपट लेंगे। यह बात सदाशिव राव भाऊ के द्वारा जाट शासक महाराजा सूरजमल को कही गई, जिसके कारण उन्होंने होने वाले इस युद्ध से अपने आप को अलग कर लिया। हालांकि ऐसा हुआ क्या था, ऐसी क्या घटनाएं हो रही थी जिसकी वजह से महाराजा सूरजमल और सदाशिवराव भाऊ के मध्य मतभेद हो गए, तो उस विषय पर मैं थोड़ी सी चर्चा करता हूं। देखिए, जब जाट और मराठा सेना का दिल्ली पर अधिकार हो गया था तो उस समय मराठों के सामने भी काफी प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम यह थी कि उनके सिपाहियों को खाने के लिए जो रसद सामग्री होती थी, जितनी सप्लाई चेन की आवश्यकता थी उतनी सप्लाई नहीं हो पा रही थी। हालांकि भरतपुर रियासत की ओर से, भरतपुर राज्य की ओर से मराठों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई जा रही थी, महाराजा सूरजमल के द्वारा उपलब्ध कराई गई थी। और बाद में जब मराठे पराजित होकर वापस लौटने लगे, जिस पर मैं आपके साथ चर्चा करूंगा, तो भी उनके द्वारा बहुत बड़ी संख्या में शरणार्थियों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराई गई और शरण भी दी गई। उस विषय पर चर्चा करूंगा, लेकिन अभी मैं अपने पॉइंट पर ही रहता हूं कि दिल्ली में जब वो पहुंचे तो मराठों के समक्ष खाने पीने की समस्या भी थी और पैसे की समस्या भी थी। इस बात की जानकारी हमको एक लेटर से मिलती है जो कि सदाशिवराव भाऊ के द्वारा पेशवा को लिखा गया था सितंबर सन 1760 ईस्वी में। सितंबर सन 1760 ईस्वी में पेशवा को लेटर जो लिखा था उसमें यह था कि हमारे सैनिकों को डेली उपवास करना पड़ रहा है, यानी हमारे सैनिक भूखे मर रहे हैं और हमारे पास में पैसे की काफी कमी हो रही है। तो इसका मतलब पैसे की प्रॉब्लम तो थी। तो इस पैसे की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए सदाशिवराव भाऊ के द्वारा क्या किया गया कि दिल्ली में जो लाल किले में दीवान एक खास है उसकी छत पर चांदी लगी हुई थी, उस चांदी को उतरवा लिया गया ताकि उसे सिक्के डलवाए जा सके। जबकि महाराजा सूरजमल ये नहीं चाहते थे, महाराज महाराजा सूरजमल चाहते थे कि वो आपको धन उपलब्ध करा देंगे और खाद्य सामग्री उपलब्ध करा देंगे, इसलिए इसकी छत पर जो लगी हुई चांदी है आप उसको ना उतरवाएं।
महाराजा सूरजमल ऐसा क्यों चाहते थे? क्योंकि देखिए महाराजा सूरजमल के राज्य का भी प्रसार हो रहा था, काफी विस्तार हो रहा था, इसीलिए महाराजा सूरजमल भी अब आगे चढ़कर, आगे चलकर यानी कि आने वाले समय में दिल्ली पर अपना अधिकार चाहते थे। इसीलिए वो नहीं चाहते थे कि दिल्ली में किसी भी चीज को डिस्टर्ब किया जाए। इसमें गलत भी कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगर किसी राज्य का विस्तार होता है या प्रसार होता है तो सबकी महत्वाकांक्षाएं होती हैं कि आने वाले समय में जो क्षेत्र उनके अधिकार में आने वाला है वहां पर उनका प्रभाव ही स्थापित रहे। खैर कोई बात नहीं, महाराजा सूरजमल नहीं चाहते थे कि दीवाने खास की छत पर लगी हुई चांदी को उतरवाया जाए, जबकि सदाशिव राव भाऊ के द्वारा उस चांदी को उतरवाकर उसके सिक्के डलवा लिए गए। ठीक है, इसके अतिरिक्त महाराजा सूरजमल ये चाहते थे कि इमाद उल मुल्क को ही वजीर के तौर पर कंटिन्यू रखा जाए, दिल्ली के मुगल बादशाह के वजीर के तौर पर, जबकि सदाशिव राव भाऊ ने नारो शंकर को वजीर के तौर पर यानी वजीर बनाने की घोषणा कर दी थी। तो महाराजा सूरजमल जो नहीं चाहते थे वो घोषणा भी सदाशिव राव भाऊ के द्वारा कर दी गई थी। इसके अतिरिक्त महाराजा सूरजमल ये चाहते थे कि दिल्ली के जो महल हैं यानी दिल्ली का जो क्षेत्र है वो महाराजा सूरजमल की सुरक्षा में ही रहे, जबकि दिल्ली के महलों पर सदाशिव राव भाऊ के द्वारा मराठा सैनिकों की तैनाती कर दी गई थी। तो ये काफी विषय ऐसे हो गए थे जिसके बाद महाराजा सूरजमल ने कहा कि यदि आपको हमारी सहायता चाहिए तो एक तो दीवाने खास पर जो चांदी लगी थी उसकी छत पर एक तो उसको लगवाया जाए और दूसरा नारोशंकर के स्थान पर इमादुल मुल्क को ही वजीर के तौर पर कंटिन्यू रखा जाए। अगर आपको सैनिक सहायता चाहिए तो ये दोनों शर्तें माननी पड़ेंगी, वरना हम अपने आप को अलग कर लेंगे। तो इसके बाद फिर सदाशिव राव भाऊ ने यह कहा कि क्या दक्खन से हम आपके भरोसे यहां पर आए हैं क्या? अगर आप चाहो तो यहां पर रुको और लौटना चाहो तो वापस, वापस लौट सकते हो। अब्दाली से निपटने के बाद हम आपसे भी निपट लेंगे। तो यहां पर देखिए गौर करना कि महाराजा सूरजमल ने मराठों को मराठों को सैनिक सहायता उपलब्ध कराने की बात दो व्यक्तियों की मध्यस्थता के कारण दी थी, एक तो मल्हार राव होलकर और एक सिंधिया के कहने के कारण, क्योंकि उन दोनों ने ही महाराजा सूरजमल की रक्षा का शपथ पूर्वक वचन लिया था, इसीलिए महाराजा सूरजमल ने सैनिक सहायता उपलब्ध कराने की बात कही थी और स्वयं उपस्थित हुए थे। तो यहां पर जब होलकर और सिंधिया को यह लगा कि महाराजा सूरजमल की जान को खतरा हो सकता है, इसीलिए उन्होंने महाराजा सूरजमल के जो सलाहकार थे रूपाराम कटारिया, उनको यह कहा कि जितना जल्दी हो सके महाराजा सूरजमल को दिल्ली से अलग कर लिया जाए, यानी कि महाराजा सूरजमल को यहां से बाहर ले जाया जाए। और इसके कारण ही महाराजा सूरजमल दिल्ली से निकलकर बल्लभगढ़ की ओर चले गए थे। अब यह मैंने पूरी महाराजा सूरजमल की केवल एक विषय यानी एक पक्ष समझाने का प्रयास किया कि महाराजा सूरजमल के द्वारा इस होने वाले युद्ध से अपने आप को क्यों अलग कर दिया गया था, लेकिन बावजूद इसके उन्होंने मराठा सैनिकों का, यानी कि वो मराठा सैनिक जो पराजित होकर जा रहे थे, जिनको आम जनता के द्वारा लूटा जा रहा था, परेशान किया जा रहा था, महाराजा सूरजमल ने आगे बढ़कर उनको अपने राज्य में शरण दी, काफी समय तक उनको भोजन कराया और अपनी सेना के संरक्षण में उन मराठा घायल मराठा सैनिकों को ग्वालियर तक पहुंचाया।
तो बात क्या थी, देखिए, जब पानीपत का तीसरा युद्ध मराठे हार चुके थे और उनके बाद जब वो वापस भाग रहे थे तो उत्तर भारत के जो किसान थे उन्होंने भागते हुए मराठा सैनिकों को लूटना शुरू कर दिया। यानी उनके जो कपड़े थे या उनके पास में जो भी बचा कुचा सामान था वो उत्तर भारत के जो लोग थे उन्होंने उनसे लूटना शुरू कर दिया। तो यहां पर महाराजा सूरजमल की जो पत्नी थी किशोरी देवी, उन्होंने अपनी प्रजा से यह आह्वान किया कि मराठा सैनिकों के साथ में दुर्व्यवहार ना किया जाए, उनको ना लूटा जाए और उनको मेरे ही बच्चे समझकर उनकी रक्षा की जाए। इसके अतिरिक्त सात दिनों तक महाराजा सूरजमल के राज्य में चालीस हजार शरणार्थी जो थे, यानी चालीस हजार जो इधर उधर से आए हुए लोग थे जिसमें मराठा भी थे, उनको शरण भी दी गई, उनके लिए खाने पीने का सामान भी उपलब्ध कराया गया। और इसके अतिरिक्त महाराजा सूरजमल ने अपनी सेना के संरक्षण में उन घायल मराठों को उनके राज्य की सीमा तक यानी ग्वालियर तक पहुंचाने का काम भी किया। इस बात की जानकारी आप नाना फडणवीस के एक लेटर से लगा सकते हैं कि महाराजा सूरजमल की किस प्रकार से सकारात्मक भूमिका रही थी। नाना फडणवीस का एक लेटर है जिसमें उन्होंने कहा था कि महाराजा सूरजमल की भूमिका से उनके मन को, उनके चित्त को चित्त को बड़ी सांत्वना मिली है। यानी कि जो भूमिका महाराजा सूरजमल की रही है इस युद्ध के पश्चात, वो महाराजा सूरजमल की इस भूमिका से काफी प्रसन्न है। मैं कुछ और इतिहासकारों के पक्ष भी आपके समक्ष रखना चाहता हूं। जैसे सर जदुनाथ सरकार जो एक प्रसिद्ध इतिहासकार हैं, उन्होंने कहा है कि इस समय महाराजा सूरजमल के राज्य में पचास हजार शरणार्थी आए हुए थे और उन पचास हजार शरणार्थियों के लिए महाराजा सूरजमल ने अपने राज्य के भंडार खोल दिए थे, अनाज भंडार खोल दिए थे। जबकि एक अंग्रेज पादरी हैं जिनका नाम है वेंदेल, उन्होंने तो यह बताया कि इस समय एक लाख तक की संख्या में शरणार्थी महाराजा सूरजमल के राज्य में आ गए थे और महाराजा सूरजमल ने उनको शरण भी दी और उनके लिए अनाज यानी कि खाने पीने की व्यवस्था भी करवाई थी। आप इस बात से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि महाराजा सूरजमल की क्या भूमिका रही होगी। वेंदेल के द्वारा वही अंग्रेज पादरी का एक कथन है जिसमें उन्होंने यह कहा है कि यहां पर जाटों के द्वारा मराठों के प्रति काफी दयालुता का व्यवहार अपनाया गया था और यह भी लिखा गया है कि यदि महाराजा सूरजमल चाहते, इस समय जाटों की शक्ति इतनी चरम पर थी, जैसा वेंदेल कहता है, वेंदेल जैसा लिखता है कि इस समय जाटों की शक्ति इतनी चरम पर थी कि यदि महाराजा सूरजमल चाहते तो एक भी मराठा सैनिक दक्षिण भारत की ओर जीवित नहीं जा सकता था। लेकिन फिर भी उन्होंने दयालुता का व्यवहार दर्शाया और मराठों को अपने यहां पर संरक्षण दिया। इसके अतिरिक्त एक और व्यक्ति हुए ग्रांट डफ, उन्होंने भी इस युद्ध के पश्चात महाराजा सूरजमल की सकारात्मक भूमिका भूमिका का वर्णन किया है। ग्रांट डफ ने क्या कहा है कि यहां पर महाराजा सूरजमल का जो व्यवहार था, यानी जाटों का जो व्यवहार था, वो मराठों के प्रति काफी दयालुता का व्यवहार था और मराठों ने इस दयालुता के व्यवहार को काफी कृतज्ञता और आदर के साथ में स्वीकार किया। यानी कि मराठे आज भी उनके इस दयालुता के व्यवहार को कृतज्ञता और आदर के साथ में स्वीकार करते हैं।
तो कहने का मतलब कि कई बार क्या होता है, मूवी में किसी भी विषय को ज्यादा बिना अध्ययन किए हुए सीधे यूं ही डाल दिया जाता है, लेकिन फिर भी हो सकता है उन्होंने जैसा पढ़ा, किस सोर्स से पढ़ा, और यहां पर मेरे द्वारा जो भी जानकारी दी गई है, जिस सोर्स के द्वारा जानकारी दी गई है, उस संबंध में मैंने आपको सोर्स के संबंध में भी बता दिया। लेकिन फिर भी यहां पर महाराजा सूरजमल की जो भूमिका थी वो मराठों के पक्ष में ही थी, और महाराजा सूरजमल ने इस युद्ध के पश्चात भी, यानी पानीपत के युद्ध के पश्चात मराठों के प्रति सकारात्मक व्यवहार का प्रदर्शन किया था। लेकिन अगर सदाशिवराव भाऊ और महाराजा सूरजमल के मध्य मतभेद नहीं होता तो हो सकता था शायद इस युद्ध का परिणाम कुछ और हो सकता था। अब ये युद्ध के हार के क्या कारण थे, मराठों की हार के क्या कारण थे, उसके संबंध में मैं काफी डिटेल से एक और वीडियो बना दूंगा। लेकिन फिर भी यहां पर यह वीडियो जो बनाने का उद्देश्य था वो महाराजा सूरजमल की मूवी में जो नकारात्मक भूमिका दिखाई गई है, उस नकारात्मक भूमिका को हटाकर वास्तव में महाराजा सूरजमल की क्या सकारात्मक भूमिका थी उसका चित्रण आपके समक्ष प्रस्तुत करना था। Thank you, धन्यवाद।